महवारी में हुन का ज्यादा आना हैवी पीडिट्स हैवी ब्लीडिंग क्या आपको महवारी में बहुत जदा ब्लीडिंग हो रही है या महवारी नार्मल दिनों से ज्यादा देर तक रहती है परशान होगाती है जो महवारी के मिसाल का शिकार है इस वीडियो को लाज में पहीं है असलाम लेकुम नाजरीन उमीद करती हूँ आप सब ख्यारी उसे होंगे बहुत सी खवातिन जिनको महभारी नार्मल नहीं आती बलके इने नार्मल दिनों से ज़्यादा दिनों तक पीडिर्स रहते हैं या पीडिने बलीडिंग बहुत ज़्यादा हो रही होती है आज में बताऊंगी कि ओरत को हैवी बलीडिंग आने की वजुभात क्या है और कैसे इस मज से छुटका रहा सब किया जा सकता है हवातिन में आप पीडियर्स तीन से साथ दिन के होते हैं जबके हैवी पीडियर्स में उरतों को 10 से 15 दें तक ये मुसलसल रहते हैं और कुछ कैसे से में उरत को पूरा-पूरा महीना बलीडिंग रहती है अब सवाल ही है कि हैवी बलीडिंग का कैसे पता चलेगा तो मैं आपको बताती हूं कि अगर एक उरत को 80 ml से ज़्यादा प्लीडिंग हो रही है यानि अगर उरत एक साथ दो पैड़ इस्तमाल का रही है या हार गानेटे पाद इससे पैड चेंज करने की जूरत पढ़ रही है क्योंकि PCOS ओरतों को पिरियर से रेगुलर हो जाते हैं कुछ खवातिन को लाइट पिरियर साते हैं कुछ खवातिन को हैवी बलीडिंग होती है इसके एक और वज़ा एंडोमेट्रोसिस भी हो सकती है क्योंकि इसमें एंडोमेट्रियूम लाइन बचा दानी से बाहर आ जाती है जिसके नतीजे में हैवी बलीडिंग होती है इसके लावा वो खवातिन जिनको PID का प्रप्रड्रम हो इने भी हैवी बलीडिंग होती है यह बेसिकली ओरतों के निचले हिसे का इंफरक्शन है इसके इलावा वो खवातिन को पता ही नहीं चलता है को प्रेगनेंट है और अगर बिसकेरिज हो जाए तो इस सुरत में बलीडिंग बहुत जाद होगी और हैवी बलीडिंग ही आईगी यह वो खवातिन जिनकी उमर पहरी मेन उपास तक पहुंच चुकी हो और आपरी दो या तीन सालों में ऐसी खवातिन को हैवी बलीडिंग होना शुरू हो जाती है यह वो तमाम मसाल हैं जिनके वज़ा से औरत में प्रेगनेंसी के चांसे काम होते हैं और साथ यह वरत अंदरोनी और बैरोनी तो पर कमज़र होना शुरू हो जाती है इसका इलाज करवाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है तो अब इलाज के बारे में बात करूंगी इन तमाम वज़ुहात को सामने रखते हुए तासिर दवा खाना के माहिन होकमा और मेडिकल इसके सासत वो खवातीन जिनको बार-बार मिस्करेज हो रहा है इस इलाज में शामिल कुदती जड़ी पूटियां ना सिर्फ मामारी के मिसाल को खातम करती है बल्के और को हामला करके मां और बचे दोनों की सहत बलकरार रखती है इस इलाज से स्ट्रोजन की बड़ी इस इलाज को पिरेड्स रेगुलर आते हैं और हैवी ब्लीडिंग नहीं होती है इसके लावा इलाज खुन की कमी की वज़ा से ओरत में होने वाली कमदोरी को दूर करके और और बरोनी तोर पर सहत्मन बनाता है इलाज है इलाज है इपेक्ट से पाक हुंकुमन तोर पर और और यह उरत को हैवी पीडिड्स जैसे मिसाल से निचाह दिलाका नार्मल ओध पीडिड्स और नार्मल ब्लीडिंग को जारे रखने में मदद देता है इसके लावा यह उरत में होने माले हर तरह के इंफेक्शन से बचाता है इस इलाज की उत दोलत और प्रेगनंसी के चांसे बढ़ जाते हैं और वरत एक नार्मल जिन्गी बसर करने के काबिल हो जाती है इलाज के साथ रची खुरा का इस्तमाल भी बहुत ज़्यादा जरूरी है आईरन और वाइटामन सी से बरपूर गज़ा का इस्तमाल करें इसके लावा मैगनेशियम के सप्लिमेंट्स यूज कर सकते हैं यह वी ब्लीटिंग को रोकने में मदद देते हैं इससे इस्टोजन की बड़ी मिगदार आइस्ता इस्ता नामल होना शुरू हो जाती है ऐसे प्रोग्रम में पानी का इस्तमाल ज़्यादा से ज़्यादा करें अपनी हाईजियन का खास क्यार रखें ऐसी अपाइमेंट लेकर तासी दवा खाना तश्रीफ लाएं और मुकमर चकप के बादना इलाज शुरू करवाएं बोलसीदगवादिन हमारी तारह से इलाज के बाद आज एक मुकमल और खुशाल जिन्गी बसर का रही हैं ताम बोलसीदगवादिन जो किसी वजासी क्लेनिक आसकती तो अपनी रहनुमाई के लिए हमारा यूट्यूब चैनल तासी दवाखाना बिजब करें और स्क्रीन पर दीगी नमर्स पर राप्ता करें अगरे प्रोग्राम में एक नए इंफार्मेटिव वीडियो के साथ आपके सामने हाज़गों की तब तक के लिए अपना ख झाल